जय माता दी, City Post Live में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रियंका पटेल और अब बढ़ते हैं अब तक की बड़ी खबरों की ओर। आज से नवरात्रि का पावन त्योहार शुरू हो गया है। आज मंदिरों में ही नहीं बल्कि पंडालों में भी कई जगह पे कलश स्थापना कर दी गई है। नवरात्रि के नौ दिनों में माँ दुर्गा के नौ रूपों की पूजा की जाती है, ये सभी को पता है। माँ दुर्गा के एक अलग रूप की उपासना भी है। नवरात्रा के पहले दिन माँ पार्वती, अगले दिन माता लक्ष्मी पर नवरात्रि के अंतिम दिन माता सरस्वती के लिए समर्पित है। आपको बता दें कि पहले दिन माँ शैलपुत्री की पूजा की जाती है। बढ़ते हैं आगे। रायबरेली के हरचंदपुर रेलवे स्टेशन के आउटर पर आज सुबह साढ़े छह बजे करीब फरक्का से दिल्ली जा रही एक चार शून्य शून्य तीन न्यू फरक्का एक्सप्रेस हादसे का शिकार हो गई। इंजन समेत पांच बोगियां बेपटरी हो गई। इस हादसे में जहां सात लोगों की मौत हो गई है, जबकि 35 से ज्यादा लोग घायल बताए जाते हैं, जिनमें कईयों की हालत गंभीर बनी हुई है। बताया गया कि ट्रेन पांच बजकर चालीस मिनट पर रायबरेली स्टेशन पहुंची। पांच मिनट रुकने के बाद ट्रेन फिर से रवाना हुई। इसके बाद करीब साढ़े छह बजे हरचंदपुर रेलवे स्टेशन के आउटर पर एक झटके के साथ इंजन समेत आगे की पांच बोगियां बेपटरी हो गई, जिसके बाद अफरा तफरी का माहौल बन गया। इंजन के साथ वाले जनरल बोगी में सैकड़ों लोग फंस गए। फिलहाल वहां बचाव कार्य जारी है। बाढ़ ग्रामीण एसपी एएसपी ने चलाई है विशेष अभियान। जी हां, दुर्गा पूजा को देखते हुए व्यवस्था दुरुस्त किया है। इन लोगों ने अभियान के दौरान 12 लोगों को नशे में धुत, जो कि शराब बेचते भी थे और पीते भी थे, इन लोगों को गिरफ्तार किया है। वहीं बेगूसराय में दहेज के कारण एक नवविवाहिता को उसके पति और ससुराल वालों ने गोली मारकर हत्या कर दी। घटना सिंघौला थाना क्षेत्र के नागदा गांव की है। बताया जाता है कि चंदन शाह की पत्नी रेनू का शादी कुछ महीने पहले ही हुई थी, जिसके बाद से कि पांच लाख रुपए, एक बाइक और गहने की मांग किया जाने लगा, जिसके बाद नहीं देने पर कल उसे गोली मारकर उसकी हत्या कर दी गई। गुजरात में बिहारियों पर हो रहे अत्याचार के खिलाफ AIMIM के कार्यकर्ताओं ने अररिया के चांदनी चौक पर गुजरात के मुख्यमंत्री vijay rupaani व कांग्रेस सांसद alpesh thakor का पुतला दहन कर विरोध जताया। इस विरोध प्रदर्शन में AIMIM के कार्यकर्ताओं ने गुजरात के मुख्यमंत्री के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की। और खबरों की ज्यादा जानकारी के लिए आप लॉगिन कीजिए City Post Live dot com पर।